हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आपके लिए हम बहुत ही बढ़िया Screen Recorder लेकर आए हुए हैं, जिसकी मदद से आप अपने कंप्यूटर का जो स्क्रीन है बड़ी आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। चाहे आप ट्यूटोरियल वीडियो बनाना चाहते हैं, गेम खेलते हैं या फिर किसी से बात कर रहे हैं, लाइव सेशन आप पढ़ाई करते हैं, उसका भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग या फिर ऑडियो का रिकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं। कमाल की बात यह है कि यहाँ पे जो है फोर के आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग सपोर्टेड भी मिलता है। और साथ ही साथ यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे आप जो है इसके अंदर वीडियो को एडिट करने या फिर वीडियो कंप्रेस करने का भी आपको ऑप्शन मिलता है। तो बहुत ही बढ़िया सॉफ्टवेयर होने वाला है। अगर आप भी अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, वीडियो एडिट करना चाहते हैं, वीडियो कंप्रेस करना चाहते हैं, तो इसको आपको इस्तेमाल करना चाहिए। साथ ही साथ इस वीडियो के अंदर इसका जो प्रो वर्जन है, फ्री सौ लाइसेंस यहाँ पे देने वाले हैं, तो उसको आप लेने के लिए एक बार आ, हमारा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। कैसे एक्टिवेट करना है और किस तरह से इस्तेमाल करना है हम आगे आपको बताएंगे। यहाँ पे देखिए सबसे बढ़िया फीचर्स ये रहता है ना कि आपको फोर के वीडियो जो है यहाँ पे रिकॉर्ड करने का फैसिलिटी दिया जाता है। साथ ही साथ आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का जो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, movie recording, music recording, online course कोई कर रहे हैं उसको रिकॉर्ड करना चाहते हैं, वेबकैम जो रिकॉर्डिंग होता है या फिर गेम का रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, सारे चीज़ जो है आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, मतलब ऑल इन वन इसको स्क्रीन रिकॉर्डिंग मांगा जा सकता है और बहुत ही स्मूथ और लाइट एक्सीलेंट स्क्रीन रिकॉर्डिंग होने वाला है। ठीक है, तो इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए फ्री डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है इस तरह से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही डाउनलोड हो जाता है तो इसको आपको ओपन करके और Install कर लेना है। तो जैसे ही आप Install कर लेते हैं तो आपके सामने जो है डेस्कटॉप पे इस तरह से i top screen recording आ जाता है, जिसको दो बार क्लिक करेंगे तो इस तरह से ओपन हो जाता है। ठीक है, सेटिंग मिलता है तो सेटिंग पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए जर्नल में आपको जो है लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। रिकॉर्ड करके आप कहाँ सेव करना चाहते हैं उस फाइल को आप यहाँ पे चूज करके रख सकते हैं कि आपको जो है कहाँ अपना वीडियो को सेव करना है। उसके बाद यहाँ पे वाटर मार्क भी आपको मिल जाता है, काउंटडाउन आपको चाहिए कि नहीं चाहिए, स्पीकर टैक्स बार आपको हाइड करने हैं, मतलब बहुत सारे फैसिलिटी आपको मिलता है। साथ ही साथ माउस का जो यहाँ पे कर्सर वगैरह वगैरह होता है उसको भी आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। वेबकैम आपके में लगा हुआ है तो उसको भी आप यहाँ पे सेलेक्ट करके देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फॉर्मेट में देखेंगे तो आपको जो है काफ़ी सारे फॉर्मेट में मिल जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे ओरिजिनल फॉर्मेट है या फिर देखिए फोर के तक जो है आप यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे फॉर्मेट भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी चाहिए आपको, M P four, M V I वगैरह वगैरह। उसके बाद फ्रेम रेट भी आपको यहाँ पे नब्बे तक फ्रेम रेट आपको मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। बीट रेट भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, तो बीट रेट आप देख लीजिएगा।
चालीस हज़ार के पी एस तक जो है बीट रेट आप यहाँ पे ले सकते हैं। क्वालिटी आप देखेंगे तो यहाँ पे स्टैंडर्ड है, हाई है, ओरिजिनल है, जो भी आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं। ऑडियो का भी फॉर्मेट यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हैं तो कौन सा फॉर्मेट पर आपको सेव करना है। वीडियो को स्टार्ट स्टॉप रिकॉर्डिंग के लिए आपको एफ नाइन प्रेस करना होगा या फिर आप खुद मैनुअली भी यहाँ से कर सकते हैं। ये होट की आपका हो जाता है तो आप कौन सा बटन प्रेस करेंगे तो आपके स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ क्या होने वाला है यहाँ पे बेसिकली आपको मिल जाता है, ठीक है। इस तरह से सारे चीज़ को आप करके सेव करेंगे। तो इसको कैसे इस्तेमाल करना है देखिए, सबसे पहले मान लीजिए किसी प्रकार का ट्यूटोरियल आपको रिकॉर्ड करना है तो आप यहाँ पे उसको फुल स्क्रीन में करना चाहते हैं तो फुल स्क्रीन यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, तो फुल स्क्रीन में होगा। अगर आप चाहते हैं कि कोई पर्टिकुलर रिलीजन, रीजन को हम सेलेक्ट कर लें, जैसे कि हमें इतना ही रिकॉर्ड करना है, तो इसको भी आप यहाँ से इस तरह से सेट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे और भी कुछ रेटियो दिया जाता है जिसके हिसाब से आप चाहें तो इसको सेट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे Music रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे Music को भी आप रिकॉर्ड कर सकेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए इसमें सबसे बढ़िया फैसिलिटी मिलता है कि अगर आप वेबकैम से बात कर रहे हैं ना तो उस समय जो ओरिजिनल बैकग्राउंड होता है उसको उसके साथ आप यहाँ पे इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आप ब्लर बैकग्राउंड के साथ जो है वीडियो को शूट करना चाहते हैं वेबकैम के साथ तो ब्लर बैकग्राउंड भी कर सकते हैं। बैकग्राउंड को रिप्लेस करना चाहते हैं, अलग-अलग जो है यहाँ पे बैकग्राउंड भी आपको मिलता है, जो भी आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे वो आपका यहाँ पे इस, इस तरह से जो है रिप्लेस हो जाएगा। तो ये फैसिलिटी जो है I think आपको सभी Screen Recorder में नहीं मिलेगा जो कि यहाँ पे आपको मिल रहा है। तो सबसे ज़बरदस्त है, अगर आपका वेबकैम लगा हुआ है तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे गेम, मान लीजिए आप गेम खेलते हैं, गेम का जो रिकॉर्डिंग होता है उसको करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे गेम का भी रिकॉर्डिंग आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एच यू डी मिलता है, स्पीकर को यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हैं। आपके अगर सिस्टम में माइक लगा हुआ है तो उसको भी आप यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए वेब कैम अगर आपके सिस्टम में होगा, जैसे कि मेरे सिस्टम में तो अभी नहीं है, आपके लैपटॉप में या फिर सिस्टम में होगा तो यहाँ पे उसको डिसेबल इनेबल कर सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय जो है वेबकैम भी अपने जो फेस होता है उसको भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया फैसिलिटी है, तो, तो आप इसको इस्तेमाल ज़रूर करें, ठीक है। इसमें और भी बहुत सारे मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए हम फुल स्क्रीन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको रिकॉर्ड करते हैं तो इस तरह से जो है आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। रिकॉर्डिंग स्टार्ट होने के बाद यहाँ पे आपको जो है बहुत सारे देख सकते हैं कि चीज़ भी मिल जाता है, जैसे कि आपको ड्रॉ करना हो, आपको स्क्वायर चाहिए या फिर सर्कल चाहिए हाईलाइट करने के लिए, एरो चाहिए, ठीक है, या फिर टेस्ट आपको कोई टाइप करना है तो आप टेस्ट भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप लिख सकते हैं। तो ऑलमोस्ट बहुत ही बढ़िया है वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए, ट्यूटोरियल बना रहे हैं या फिर किसी प्रकार का आप रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया है। अब इसको यहाँ पे आप सेव करेंगे तो इस तरह से सेव हो जाएगा। तो इसके साथ जो है आपको यहाँ पे देखेंगे कि Video Editer भी मिलता है, ठीक है, और Video Compreser भी मिलता है। तो Video Editer पर क्लिक करेंगे तो इसी में इनबिल्ट जो है आपको एक Video Editer मिल जाता है, ठीक है। इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें आप छोटा मोटा लाइटली जो वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं।
चलिए हम एक वीडियो एडिट करके दिखाते हैं। स्टार्ट न्यू क्रिएशन का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है एक मीडिया इंपोर्ट करना होगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जो भी आपने यहाँ पे रिकॉर्डिंग किया हुआ है उसको हम यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, और इसको ड्रॉ करके यहाँ पे लेयर पर ला लेंगे। तो इस तरह से जो है वीडियो एडिटिंग में मान लीजिए आपको बीच में का कोई पार्ट कट करना हो, ठीक है, इस तरह से, तो आप इसको यहाँ से कट करके डिलीट कर सकते हैं। इंपोर्ट करना चाहते हैं वीडियो, ऑडियो, इमेज वगैरह वगैरह कर सकते हैं। स्टिकर आपको मिलता है, बहुत सारा स्टिकर यहाँ पे मिल जाता है जिसको आप अपने वीडियोज में लगा सकते हैं इस तरह से सेलेक्ट करके, ठीक है। देखिए इस तरह से लगा सकते हैं। उसके बाद टेस्ट भी आपको मिलता है, अब जो भी टेस्ट ऐड करना चाहते हैं यहाँ पे टेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इफेक्ट भी मिल जाता है, जो भी इफेक्ट आपको लगाने हैं, जैसे कि मान लीजिए इफेक्ट आपको लगाना है तो ये भी लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ट्रांजिशन मिल जाता है कि वीडियो को आपको किस तरह से आ, मतलब ट्रांजिशन चाहिए तो वो भी लगा सकते हैं। साथ ही साथ फिल्टर भी मिल जाता है, जो भी फिल्टर आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से आप वीडियो को एडिट कर पाएंगे, ठीक है। बहुत ही बढ़िया है, लाइट है, मतलब आपका काम यहाँ पे चल जाएगा इससे। और सेट करने के बाद मान लीजिए आपका वीडियो एडिटिंग जो यहाँ पे कंप्लीट हो हो गया है और आप इसको सेव करना चाहते हैं तो एक्सपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कहाँ आपको सेव करना है यहाँ पे लोकेशन देंगे और कौन सा फॉर्मेट या एम पी फोर फॉर्मेट ही आपको मिलेगा। उसके बाद सेव करेंगे, देखिए फटाक से यहाँ पे सेव हो जाएगा। तो इस तरह से वीडियो आप देखेंगे तो आपका सेव हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से साथ ही साथ यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इसके साथ जो है इनबिल्ड यहाँ पे Compreser भी मिलता है, इसको आप क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आप जो है वीडियो को आसानी से यहाँ पे कंप्रेस कर पाएंगे। यहाँ से फाइल को चूज करेंगे, उसके बाद इसको नॉर्मल में, एडवांस में या फिर अल्टीमेट में करना चाहते हैं, आप यहाँ पे अपना इच्छा अनुसार इसको कंप्रेस कर सकते हैं। इस तरह से देखिए कितना जल्दी कंप्रेस हो जा रहा है। तो वीडियो कंप्रेस करना है तो कंप्रेस भी आप कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वाटर मार्क का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आप अपने कैप्शन को दे सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे चाहें तो, और नो वाटर मार्क भी आप कर सकते हैं, डिफ़ॉल्ट भी कर सकते हैं, और उसका ट्रांसपेरेंसी कितना रहना चाहिए आप यहाँ पे बता सकते हैं, कलर क्या रहेगा वो भी बता सकते हैं। तो ऑलमोस्ट बहुत ही बढ़िया Screen Recorder है, अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बताते हैं कि जो भी आपको फ्री में हमने लाइसेंस की दिया हुआ है, जो कि सौ लोगों को जो पहले आएंगे उनको बिल्कुल कम्प्लीटली फ्री में इसका प्रो वर्जन मिलने वाला है, तो उसको आप एक्टिवेट कैसे करेंगे। देखिए हमने जो है यहाँ पे इसको एक्टिवेट किया हुआ है तो हम प्रो यूज कर रहे हैं, तो इसी पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे एक आप देखेंगे कि जो है आ, की का निशान होगा, यहाँ पे होगा या फिर यहाँ पे होगा, कहीं भी होगा, उस पर क्लिक करिएगा तो इस तरह से जो है लाइसेंस की डालने का ऑप्शन आएगा, जैसे कि हमने डाल रखा है। तो इस तरह से लाइसेंस की डालेंगे, एक्टिवेट करेंगे तो आपका जो है पूरा यहाँ पे वर्जन एक्टिवेट हो जाएगा, जिसको आप बहुत ही आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि अगर आप भी यहाँ पे जो आई टॉप के तरफ से Screen Recorder आता है उसको आप कैसे Install करेंगे, किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे इसका जो लाइसेंस की है हमने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया हुआ है, जहाँ से कॉपी करके आप पेस्ट कर लेंगे। अपना जो प्रो यहाँ पे वर्जन है उसको यहाँ पे एक्टिवेट कर लेंगे। और ये जो है बहुत ही बढ़िया है, आप इसके स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी करेंगे, वीडियो एडिटिंग भी करेंगे और वीडियो कंप्रेस भी कर पाएंगे। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, एक बार चेकआउट जरूर करिएगा। Thank you very much.